हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे आर के वाई टेक्निक चैनल पर। आने वाले सभी कंपटीशन एग्जाम के लिए और mts एग्जाम के लिए यह क्वेश्चंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सारे क्वेश्चंस आपके रिपीटेड हैं जो कि बार-बार एग्जामों में पूछे हुए हैं, तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और हमारे प्रीवियस वीडियो लेक्चर्स को देखना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन है। क्वेश्चन है दोस्तों, हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे आर के वाई टेक्निक चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आने वाले सभी कंपटीशन एग्जाम के लिए आपके लिए यह क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे, जो कि बार-बार आपके रिपीटेड क्वेश्चंस हैं और mts एग्जाम में पूछे जाने वाले सारे क्वेश्चंस हैं, तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन है, टमाटर का लाल रंग किसकी वजह से होता है? तो दोस्तों टमाटर का लाल रंग जिसकी वजह से होता है वह लाइकोपिन के कारण से जो होता है टमाटर का लाल रंग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, सौर ऊर्जा एटीपी बदलती है। दोस्तों सौर ऊर्जा जो हमारा होता है एटीपी में बदलती है, वह आपका जो है क्लोरोप्लास्ट में बदलती है। क्वेश्चन है दोस्तों, जेंथोफिल वर्णक है। तो दोस्तों आपका जेंथोफिल वर्णक जो है आपका वह पीले रंग के वर्णक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा जो है कौन सा ऑरेंगल जो है पादप में कोशिका में पाया जाता है किंतु जंतु की कोशिका में नहीं पाया जाता है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्लोरोप्लास्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, प्रोटीन संश्लेषण में निम्नलिखित जो है निम्न कोशिकांगों में से किन की जो है भूमिका सबसे अधिक महत्वपूर्ण होती है? दोस्तों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा अंतः जो है प्रद्रव्यी जल जलिका और राइबोसोम। क्वेश्चन है दोस्तों आपका, कणिकीय अंतःप्रद्रव्यी जो है प्रद्रव्यी जलिका अकणिकीय अंतःप्राव्यी जलिका से भिन्न होती है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होता है सतह पर राइबोसोम के रखने में। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, निम्न में से कौन जो है लिपिड और स्टेरॉयड के कोशिका में निर्मित और परिवहन से संबंधित हैं? तो दोस्तों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा चिकनी अंतर्द्रव्यी जलिका आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य चिकनी अंतर्द्रव्य जलिका द्वारा संपन्न नहीं होता? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रोटीन का संश्लेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, खुरदरी अंतर्द्रव्यी जलिका आर ई आर को एक सूक्ष्मदर्शी से देखने पर यह खुरदरी दिखाई देती है। इसकी सतह पर निम्नलिखित में से किस कोशिकांग के जुड़े होने से ऐसा दिखाई देता है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राइबोसोम।
नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, चिकनी अंतः जो है द्रव्यीय जलिका एस ई आर के अनुपूरक के कार्यों में से एक है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विषैले जो है पदार्थों का निर्वसीकरण आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन है दोस्तों, कोशिका का ट्रैफिक पुलिस कहते हैं। तो दोस्तों कोशिका को हम लोग ट्रैफिक पुलिस क्यों कहते हैं? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाल्जी बॉडी को। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, पादप में डिक जो है डिक्टियोसोम के किस से डिक्टियोसोम के, के नाम से प्रसिद्ध कोशिकांग कौन सा है? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाल्जी बॉडी। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, गाल्जी काय का प्रमुख कार्य क्या है? तो दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि गाल्जी काय का प्रमुख कार्य क्या होता है। दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका गाल्जी काय का जो प्रमुख कार्य होता है सायण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, गाल्जी बॉडी निम्नलिखित में से संचरित होता है। दोस्तों गोल्जी बॉडी जो होता है निम्नलिखित में से किसमें संचरित होता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option number B. Next question का आंसर करिएगा, गाल्जी बॉडी की एक महत्वपूर्ण भूमिका किससे किसके बनने में होती है? तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड तथा वसाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, एंडोब्रोमिन भित्ति तंत्र किससे बना होता है? दोस्तों आपका जो एंडोब्रोमिन जो होती है तंत्र किससे बना होता है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाल्जी बॉडी अंतः प्रद्रव्यी जलिका एवं लाइसोसोम से। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी संरचना और प्रकार का एक सही युग्म नहीं है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाल्जी कॉम्प्लेक्स दीर्घ अणु का टूटना। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, लाइसोसोम की खोज की थी। दोस्तों लाइसोसोम की जो खोज की थी वह आपके डी डी ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, लाइसोसोम का कार्य है करते हैं। तो दोस्तों लाइसोसोम किसके कार्य में कार्य, कार्य में करते हैं? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अंतः कोशिकाओं के पाचन में। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, लाइसोसोम इसमें नहीं पाया होता है। दोस्तों लाइसोसोम इनमें से किसमें नहीं होता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा स्तनधारी जो है एरिथ्रोसाइट में। क्वेश्चन है दोस्तों, स्तनधारियों की कोशिका के निम्न में से किस अंगक में जल अपघटनीय एंजाइम प्रचुर जो है प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लाइसोसोम। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका अंगक मुख्य रूप से पाचक एंजाइम के संग्राहक की तरह कार्य करता है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा लाइसोसोम।
क्वेश्चन है, कौन सा कोशिकांग जो है कोशिकांग कला रहित अंगक होता है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राइबोसोम। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, राइबोसोम निर्मित होते हैं। तो दोस्तों आपके जो राइबोसोम होते हैं वह किससे निर्मित होते हैं, आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर आंसर दीजिएगा। तो दोस्तों आपका जो राइबोसोम निर्मित होता है वह आरएनए और प्रोटीन के निर्मित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, कोशिकांग जो पूर्ण केंद्रिकीय तथा सुकेंद्रिकीय दोनों कोशिकाओं में पाया जाता है, आपका करेक्ट आंसर होगा राइबोसोम। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, निम्नलिखित कोशिकांगों में से किस में प्रोटीन फोडान वाला जो है इसका अपना अनुवांशिक पदार्थ नहीं पाया जाता? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राइबोसोम। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, जीवाणुओं माइटोकॉन्ड्रिया तथा हरित लवकों के राइबोसोम होते हैं। दोस्तों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेवन एस प्रकार के होते हैं, सॉरी सेवेंटी एस प्रकार के होते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों, पॉलीसोम का अर्थ है। दोस्तों आपको बता दिया जाए पॉलीसोम का जो अर्थ होता है राइबोसोम का समूह होता है पॉलीसोम। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, राइबोसोम का मुख्य कार्य क्या है? तो दोस्तों राइबोसोम का जो मुख्य कार्य है प्रोटीन संश्लेषण है। क्वेश्चन है दोस्तों, सेंट्रोसोम शब्द का प्रयोग किया। दोस्तों सेंट्रो शब्द जो है सोम शब्द का प्रयोग किसने किया था? करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी जो है टी बावेरी ने किया था। तो दोस्तों आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और हमारे प्रीवियस वीडियो लेक्चर्स आप लोगों ने नहीं देखा है तो जरूर देखिएगा और सारे क्वेश्चनों के आंसर देना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन का सेंट्रोसोम जो होता है विशेष रूप से भाग लेता है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कोशिका विभाजन में। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और आप लोग ये भी कमेंट करें कि आपका जो नेक्स्ट टॉपिक पे कौन सी वीडियो होनी चाहिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।